Hello Dosto, अब जो है हम एनईपी 2nd year में आपके एफसी का जो है यूनिट नंबर फर्स्ट का last chapter God Sees the Truth but WaitsNEP जो कि रिटर्न है लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा। ये एक रशियन जो है राइटर थे जिनसे महात्मा गांधी भी बहुत ज्यादा प्रभावित थे। तो इन्होंने एक स्टोरी लिखी है, अ, जिसमें वो यही हमें सिखाना चाहते हैं कि भगवान जो है सच जरूर देखता है, यानी सच जरूर सामने आता है, समय लगता है बट सच जरूर सामने आता है। तो one of the very interesting story जो हमें बहुत कुछ, अ, सिखाने जा रही है। So let us start with the summary of the story. Summary समझने से पहले हम इसका एक बैकग्राउंड ले लेते हैं ताकि हमें यह आइडिया हो जाए कि स्टोरी जो है किस चीज के ऊपर है। तो स्टोरी जो है एक पर्सन है जो रशियन की एक सिटी है व्लादिमीर से आते हैं, जिनका नाम है इवान दामित्रिच, और he is a young businessman, okay, जिनके पास जो है दो शॉप्स और एक घर था। इन्हें गाने का बड़ा शौक था, यंग थे, टैलेंटेड थे, हैंडसम थे, ओके। और ये जो है एक फेयर में यानी एक मेले में जा रहे थे बिजनेस के पर्पज से, और वहां पे उनके साथ कुछ इवेंट होता है। उससे पहले जो है, अ, इनको, अ, ड्रिंकिंग की बहुत हैबिट थी, बट आफ्टर द मैरिज उनकी वो सभी आदतें जो है खत्म हो गई। अब जब वो इस मेले में जाते हैं तो उससे पहले उनके वाइफ को जो है एक सपना आता है कि, अ, कुछ बैड ड्रीम आता है उनके रिगार्डिंग कि उन्हें आज जो है फेयर पे, मेले पे नहीं जाना चाहिए। और जब वो अपने वा-, अ, जब उनकी वाइफ जो है इवान को ये कम्युनिकेट करती है, ये बताती है कि आज मैंने बुरा सपना देखा है, तो इवान उन पे हंस पड़ते हैं और वो उनकी चीजों पे नजरअंदाज करके उस मेले के लिए, उस, अ, जर्नी के लिए निकल पड़ते हैं। तो ये स्टोरी जो है इसके रिगार्डिंग ही है, जो चीजें मैंने बताई है आपको, दैट इज द बैकग्राउंड, और हो सकता है इसमें से भी कुछ एमसीक्यू आ जाए। Okay, so let us start with the story. The, this is a story of a young merchant of Vladimir, Ivan Dmitrich Aksionov, who goes on a journey of a business of his own. Okay, तो ये चीज हमने देखी कि ये किसकी स्टोरी है, इवान की स्टोरी है, जो कि व्लादिमीर से आते हैं, यंग मर्चेंट है यानी बिजनेस पर्सन है, और वो अपनी जर्नी पर निकलते हैं। और इससे पहले क्या हुआ था कि उनकी वाइफ को बुरा सपना आया था कि उन्हें नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उनको सपने में क्या दिखाई दे रहा था कि उनके बाल जो है ग्रे हो रहे हैं। तो ये एक साइन रहता है, नेगेटिव साइन रहता है, उनके बाल जो है ग्रे हो रहा है, ये उनको, अ, ड्रीम में दिखा था। Okay, on the way he stayed for the night in an inn with another merchant whom he knew. और रास्ते में जो है वो किसी दूसरे, अ, बिजनेसमैन के साथ रुके थे, शॉपकीपर के साथ रुके थे, जिनको वो अच्छे से जानते थे। कहाँ पे रुके थे? इन अ इन। इन यानी होती है पब्लिक प्लेस, जिसे हम धर्मशाला या इस तरीके से कुछ कह सकते हैं। ओके।
In the morning he left earlier while it was dark and stayed in another inn and ordered for a tea while he played guitar. अब सुबह होते ही, मतलब अंधेरा ही था, उससे पहले इनकी नींद खुली और ये जल्दी से वहाँ से निकल गए और वो बिजनेसमैन वहीं सोया हुआ था। ओके, और दूसरी इन में जाकर, यानी दूसरी धर्मशाला में जाकर रुके, वहाँ पे उन्होंने अपने लिए चाय ऑर्डर की और उन्हें गाने का बड़ा शौक था तो वहाँ पे वो अपना गिटार खेल, गिटार जो है बजाने लगे। So this is the first paragraph जो हमें बता रहा है। ओके, तो यहाँ पे मेरे दोस्तों आपको हिंदी में और इंग्लिश में कोई दिक्कत नहीं होगी because हम उसको हिंदी में ही ट्रांसलेट करके पढ़ रहे हैं। तो as such for the medium जो आपके लिए दिक्कत होती है कि हिंदी मीडियम वालों के लिए अलग लेक्चर और इंग्लिश के लिए अलग, तो इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हम कॉम्बिनेशन में पढ़ सकते हैं। Okay, so let us see towards the next paragraph. अब सडनली जब उन्होंने ये ऑर्डर किया चाय वगैरह अपना और गिटार बजा रहे थे, तो तब क्या हुआ? Suddenly Troika stopped there and a police officer with two soldiers came to him. दो सोल्जर्स जो हैं उसके पास आए, दो पुलिस वाले। अब ये क्या है, तो ट्रोइका, इसको हिंदी में जो है टिकड़ी कहते हैं, बट इसका मतलब ये होता है कि रशिया में एक गाड़ी चलती है जिस जो तीन हॉर्सेस के साथ चलती है, है ना, तिगड़ी रहती है तीन, तो वो आके अचानक रुकी और उसमें जो है पुलिस ऑफिसर दो सोल्जर्स के साथ था और उससे क्वेश्चंस पूछने लगा and began to question him about the murder of the merchant with whom he stayed at the night, जिसके साथ वो उसने रात को एक पब्लिक प्लेस पे धर्मशाला में जो है जिसके साथ रुका था उसका मर्डर हो चुका था, तो उसके रिगार्डिंग जो है पुलिस ऑफिसर उसको रोक कर और अचानक उससे क्वेश्चन पूछ रहे थे। The police officer searches his luggage, uh, luggage and a blood stain knife was found. और जैसे ही पुलिस ऑफिसर ने जो है उसका सामान को जो है सर्च करने लगे, खोजने लगे उसके सामान को जो है, तो उसमें से जो है एक खून से दंदी हुई जो है क्या निकलता है, चाकू निकलता है। तो पूरा डाउट जो है किस पे आ जाता है, इवॉन पे आ जाता है। ठीक है, he charged with murder of his fellow merchant. अब जो है उसके ऊपर इल्जाम लग जाता है किस चीज का, कि अपना जो साथी व्यापारी था उसका मर्डर का जो है उसके ऊपर चार्ज लग जाता है। And all his pleadings were rejected, और उसकी जो जितनी भी सभी दलीलें थी वो भी क्या हो गई, खारिज कर दी गई हैं। He peti-, his petition to Tsar also rejected and he is sent to jail. और उसके, उसने जो है जार के समक्ष, यानी जो बड़े ऑफिशियल्स रहते हैं रशिया में उन्हें कहते हैं जार, है ना, वहाँ पे भी जो है उनकी याचिका जो है वो खारिज कर दी गई और उन्हें जो है जेल भेज दिया गया। ठीक है, अब क्या था यहाँ पे हमने जो दो पैराग्राफ में समरी देखी है, इवॉन जो है रशियन मर्चेंट थे, ये निकले थे अपनी बिजनेस ट्रिप के लिए, बीच में रास्ते में अपने व्यापारी साथी के, के साथ जो है वो एक धर्मशाला में रुके।
जैसे ही अर्ली मॉर्निंग होती है, जब अंधेरा होता है लगभग, तब वो वहाँ से निकल गए और उन्होंने दूसरी होटल में जाके जो है चाय बुक करी और ऑर्डर की और वहाँ पे वो अपना गिटार बजा रहे थे। अब इस बीच में जो है तिरोका आया, यानी तीन हॉर्सेस वाली जो गाड़ी है वो आई और सडन पुलिस ऑफिसर वहाँ से निकलते हैं और उनसे क्वेश्चन करते हैं कि आपके साथी व्यापारी का जो है मर्डर हो गया है और उनसे क्वेश्चनिंग करते हैं और उसके सामान में से क्या निकलता है, चाकू निकलता है, जिसे हम खून से सना हुआ चाकू कह सकते हैं। ओके, जैसे हम जो स्टोरीज मूवीज में देखते हैं ना, उसी टाइप का कुछ स्टोरी है। ओके, then वो मर्डर का इल्जाम जो है इन पे लग जाता है। उन्होंने सभी दलील जो देते हैं, अपनी ट्रुथफुलनेस बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो है सब रिजेक्ट हो जाती है और अंत में जो है उन्हें जेल भेज दिया जाता है। ये हो गया हमारा सेकंड पैराग्राफ। आइए बढ़ते हैं आगे। His wife who had a baby on her lap comes to meet him in a jail. उनकी जो पत्नी थी गोद में बच्चे को लेकर जो है उनसे जेल में मिलने आती हैं। Their meeting were moving out which she ask Aksionov to tell her the truth whether he really murdered his fellow merchant. अब जब उनकी वाइफ उनसे जो है संदेह करके उनसे पूछती है तो यहाँ पे एक भावुक पल आ जाता है कि उनकी मुलाकात बहुत भावुक करने वाली थी, लेकिन वह एक्सिनोवो से जो है उसे सच बताने के लिए कहती है कि क्या उन्होंने वास्तव में अपने साथी व्यापारी की हत्या की है क्या। तो यहाँ पे उन्हें बड़ा दुख होता है कि उनकी वाइफ जो है उनको सस्पेक्ट कर रही है, उनके ऊपर संदेह कर रही है। तब जो है it upset him, ये उनको जो है अपसेट कर देता है very badly. He concludes that, तब जो है वो कंक्लूड करके क्या कहते हैं, only Gods know the truth and only he can help me because his wife to suspect. वो कहते हैं भगवान को पता और वही जो है वो मुझे आ, मेरी मदद कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें ये इस चीज का दुख हो गया था कि उनकी वाइफ जो है उनके ऊपर संदेह कर रही है, है ना। तो उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला कि केवल भगवान ही सच्चाई जानता है, केवल वही उसकी मदद कर सकता है, क्योंकि उसकी पत्नी भी उस पर संदेह करती थी। ठीक है, तो ये थी story. Let's move further. He sent to the Siberia, उन्हें साइबेरियन जेल में जो है भेजा गया। He resorts to praying to God and buys a book the life of a saints. और वहाँ पे जो है वो भगवान से प्रार्थना करते थे और उन्होंने एक बुक खरीदी जो जिसका नाम था the life of saints. Okay दोस्तों, नाम याद रखना आप जितने भी आ रहे हैं, जैसे त्रिकोरा आ गया जिसे हम हॉर्स की गाड़ी कह रहे हैं, लाइफ ऑफ अ सेंट की बुक, एमसीक्यू बेस्ड इसी पे ही बनेंगे, बहुत आसान से एमसीक्यू आएँगे, बस आपको स्टोरी अच्छे से पता होना चाहिए। ठीक है, साइबेरिया ट्रांसफर हो गया जेल में, भगवान से प्रार्थना करते रहते थे क्योंकि उनको पता था कि उनके हाथों में कुछ भी नहीं है, क्योंकि सबूत जो है उनके खिलाफ थे। He becomes prematurely old and meek. अब वो अर्ली एज में ही जो है बहुत कमजोर हो गए थे और बूढ़े हो चले थे। ओके, सही भी बात है, जिसके ऊपर जिसने कुछ नहीं किया और उसके ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लग जाए तो ऑब्वियसली उसकी हालत जो है खराब हो जाएगी, यानी समय से पहले ही वो बूढ़े हो चले थे। His fellow prisoners called him the old man. उनके जो फेलो प्रिजनर साथी जो जेल में थे वो उनको the old man, the grandpa भी कहते थे, क्योंकि वो जो है उनका मसला सॉल्व करते थे, कुछ झगड़ा वगैरह होता था तो, है ना। आइए इसको पढ़ते हैं। He settles the disputes of the prisoners and his fellow prisoners and make them, uh, make him their spokesperson when they have any request to prison authorities. जब भी उनको कोई प्रिजन के ऑफिसर्स को कुछ जो है रिक्वेस्ट करना होता था या इनका आपस में झगड़ा होता था तो वो जो है इवॉन को जो है बीच में मध्यस्थ रख के और सॉल्यूशंस करते थे, यानी इवॉन जो है एक तरीके से जेल में भी अच्छा काम करते थे। ओके, अब बढ़े हम आगे। In the same prison came, uh, comes a man who claims that he, uh, was brought here for nothing. अब यहाँ पे जो है एक पर्सन आया है उसी सेम प्रिजन में जो ये दावा करता है कि उसने कुछ नहीं किया है। He really did, when he really did wrong he was not arrested. वो ये कहता है कि जब मैंने सच में बुरा किया था तब तो मुझे किसी ने अरेस्ट नहीं किया। He said that he was from Vladimir and his name was Makar Simonich. ठीक है, अब वो यहाँ पे बताते हैं कि मैं तो व्लादिमीर से आया हूँ और मेरा नाम जो है मकर सिमोनिच है। तो यहाँ पे जो है इवॉन को डाउट होता है, जिसका नाम था इवॉन एक्सिनोवो। अब यहाँ पे एक्सिनोवो जो है उनसे क्वेश्चन करते हैं him if he knows Aksionovos of Vladimir. तो अब वो खुद का नाम लेकर ही उनसे पूछते हैं क्या तुम इनको जानते हो इवॉन एक्सिनोवो को जो व्लादिमीर के हैं। तो यहाँ पे जो है वो क्या करते हैं, पॉजिटिव सकारात्मक जवाब देते हैं कि हाँ हाँ मैं जानता हूँ। Then Aksionov asked him about the murder of his fellow merchant in the inn, but his answer creates suspicion in the mind. अब एक्सिनोवो जो है उनसे उनके साथी व्यापारी का मर्डर के बारे में पूछते हैं कि क्या तुम्हें पता है कि उस दिन जो है डेथ हो गई थी, जो मर्डर हो गया था वो किसने किया था, इस तरीके से उससे क्वेश्चनिंग करते हैं। यहाँ पे जो है जो मकर है यहाँ पे उनको जो है अब संदेह होने लगा कि कुछ तो डाउटफुल सिचुएशन है। And Aksionov believes that he is the murderer of his fellow merchant but he says nothing. अब यहाँ पे इवॉन को ये पता पड़ गया कि यही पर्सन है जिसने मर्डर किया था उस साथी व्यापारी का, पर उन्होंने जो है फिर उसको कुछ नहीं कहा। ठीक है, तो ये थी हमारी स्टोरी दोस्तों। अगेन यदि आप हिंदी मीडियम से आपको कुछ दिक्कत हो रही है तो आपके लिए जो है हिंदी में भी लिखा हुआ है, आप उसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पे कुछ डाउट हो बट स्टोरी है, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। Okay, so let us move to the next paragraph. तो उसके बाद क्या हुआ, वन डे अब इवॉन को पता पड़ गया कि मर्डरर कौन है, ये मकर है, लेकिन उन्होंने किसी से कुछ भी नहीं बोला क्योंकि उन्होंने जो था वो तो सिर्फ भगवान के भरोसे बैठे थे।
One day Aksionov finds Makar digging a tunnel to escape from the jail, but Makar threatens him to not tell anyone about it. अब क्या हुआ, एक दिन जो है एक्सिनोवो जो है मकर को जेल से भागने के लिए सुरंग खोदते हुए जो है पाए गए। फिर लेकिन मकर ने उसे धमकी दी कि यदि इसके बारे में किसी ने बताया, अगर उसने ऐसा किया तो उसे मार देंगे, है ना। उन्होंने देखा कि मकर जो है एक टनल खोद रहे हैं जिससे वो निकलने का अपना रास्ता देख रहे थे। तो यहाँ पे एक्सिनोवो ने उनको देख लिया, तो मकर ने उनको धमकी दी कि यदि आपने किसी को बता दिया तो मैं जो हूँ आपको जान से मार दूँगा। Okay, but he did so he would kill him and promises let him escape. उन्होंने बोला कि मैं तुमको मार दूँगा और तुमने किसी को नहीं बताया तो मैं तुम्हें यहाँ से निकाल के ले जाऊँगा, है ना। कि वह उसे मार डालेगा और उसे भी भागने का वादा भी करता है कि मैं तो भगाने का वादा करता है कि मैं तुम्हें यहाँ से भगा दूँगा। But Aksionov says that he is not need, need not kill him because he is already killed him. अब यहाँ पे जो है इवॉन के इमोशंस आते हैं, एक्सिनोवो के इमोशंस आते हैं। वो क्या बोलता है कि मैं तुम्हें मुझे मारने की जरूरत नहीं है, तुमने तो मुझे पहले ही मार दिया है। ऑब्वियसली उतने ल-, लंबे समय जो है वो जेल में रहे हैं, तो वो यही कहते हैं कि तुम्हें जो है, अ, मुझे इतना ऑलरेडी ही मार दिया है। लेकिन एक्सिनो का कहना था कि उसे, उसे मारने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि वह उसे पहले ही मर चुका है। अब जो, जो बंदा, अ, सच बोल रहा है और उसकी कोई बात नहीं मान रहा है, वो जेल में इतने समय उसने काटा है, तो ऑब्वियसली वो जी के भी मर चुका है। तो उसने वही चीज जो है अपना इमोशन बयां किया मकर को के सामने। अब यहाँ पे, अ, स्टोरी एंड होती है with the last paragraph, let us read, जहाँ पे हमें कंक्लूजन मिलेगा। Later, when the tunnel is discovered, prisoners official ask him to reveal the name of the person who dig the tunnel, but Aksionov says that he has no knowledge about it. अब बाद में जब सुरंग का पता चला तो अधिकारियों ने, जो जेल के अधिकारी थे, उन्होंने सुरंग खोदने वाले का नाम बताने को कहा, लेकिन एक्सिनोवो ने कहा कि उसे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। Later in the night, Makar comes to Aksionov and confess his crime and begins to cry. अब बाद में क्या हुआ, देर रात को मकर जो है इवॉन एक्सिनोवो के पास आता है और कन्फेस करता है कि हाँ मैंने ही वो जुर्म किया है, मैंने ही उसका मर्डर किया था, और रोने लगता है। यहाँ पे एक्सिनोवो भी रोने लगता है, but he says that he has no desire to leave the prison. अब एक्सिनो, इवॉन एक्सिनोवो कहते हैं अब मुझे कोई इच्छा नहीं है जेल छोड़ के जाने की, because they were, uh, he has nowhere to go. अब क्योंकि उसके पास कोई जगह नहीं है जाने के लिए, क्योंकि उसका, उसकी वाइफ, उसकी फैमिली भी उसके ऊपर संदेह करने लग गई थी ना, तो अब उसको समझ में आ गया कि there is no sense, अब उसको जेल से ब-, जाने की कोई मंशा नहीं थी।
ठीक है। However Makar confess his crime before the prison authorities and before the order of his release comes he found dead on his bed. हालाँकि मकर ने लास्ट में क्या किया था, अधिकारियों के सामने जो है अपना अपराध कबूल कर लिया और उसकी रिहाई का आदेश आने से पहले वह अपने बिस्तर पर मृत पाया गया। उस ये that means कि इवॉन जो है बेगुनाह साबित हो गया, बट जब उसको वहाँ से रिहाई मिलने लगी तो उससे पहले ही वो अपने डेथ बेड पर, मतलब अपने बेड पे जो है मृत पाया गया, यानी वो मर गया। और that is the thing कि सच जो है जरूर सामने आता है, हमें इंतजार करना चाहिए। कितनी भी मुश्किल समय हो, कैसी भी चीजें हो, ये लेसन जो है हमें सिखाने के लिए आया है ये स्टोरी, that कितना भी टिपिकल समय हो, कितना भी डिफिकल्ट समय हो, आप पेशेंटली उसको बियर करें। कभी-कभी ऐसा भी होता है हमारे साथ कि यदि हमें ऐसा लगता है कि हमारे साथ गलत हो रहा है, हमने ऐसा काम नहीं किया, जैसे कि हम इस स्टोरी में इवॉन के साथ हुआ, बट स्टिल ट्रुथ सामने आता है। जो खुद क्राइमर था आ, मकर, उसने खुद ने जो है ये कबूल कर लिया, क्योंकि उस, वो उस चीज से पिघल गया कि उसने तो इवॉन को, एक बेगुनाह को पहले ही मार दिया है, है ना। तो सच जो है सामने आता है, भगवान सच लेकर आता है, समय लगता है, बट it comes. Okay, तो this is the story. अब इसके बेस पे दोस्तों हम एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, तो स्टोरी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ओके यस दोस्तों, बट एमसीक्यू सॉल्व करने से पहले जो है हम लियो टॉल्स्टॉय के बारे में भी कुछ जान लेते हैं, ताकि उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं तो हम उसको भी सॉल्व कर पाए। तो आइए पहले लियो टॉल्स्टॉय के बारे में पढ़ लेते हैं और उसके बाद पूरे एमसीक्यूज एक साथ सॉल्व करते हैं। Okay, let us begin. Yes दोस्तों, अब जो है हम लियो टॉल्स्टॉय के बारे में जो है देख लेते हैं। तो Leo Tolstoy is a Russian author, is considered as the master of a realistic fiction, real based story लिखते थे। He was born on ninth September 1828। तो ईयर आपको पता होना चाहिए, 1828 में जो है इनका जन्म हुआ था। He was the Russian author in an aristocratic family, और ये जो है बहुत अच्छी फैमिली से, रॉयल फैमिली से आते थे। He died on twentieth November 1910। Again year जो है हमें पता होना चाहिए। His mother died when he was 2 years old and his father died when he was 9। यानी जल्द ही उम्र में जो है उनके फादर मदर की डेथ हो गई थी, जब वो 2 साल के थे मदर एक्सपायर हो गई, and he was of 9 जब उनके father expire. He looked after by an aunt of his cousin, है ना। अ, फिर बाद में जो है इनकी देखरेख जो है किसने की थी, उनकी ऑन्ट ने की थी। अब ऑन्ट जो है उनकी भाभी, सॉरी उनकी चाची भी हो सकती हैं और उनकी मासी भी हो सकती हैं, ऐसे इंग्लिश में हम उन्हें ऑन्ट कहते हैं, cousin. His famous work include, उनके जो फेमस काम थे that was War and Peace, Anna Karenina, and his work considered pieces of life not the pieces of art. उनका जो काम होता था उनको लाइफ की स्टोरी बेस्ड कहते थे, न कि आर्टिस्टिक चीजें। तो उनकी जो स्टोरीज रहती थी that was based on life illustrations. तो ये जो है कुछ चीजें हैं लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा जो हमें आनी चाहिए, पता होनी चाहिए। Okay, that he was a Russian, 1828 में बर्थ हुआ था, 1910 में डेथ हुई थी। ओके, इतनी चीजें जरूरी हैं। अब एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस देख लेते हैं। Let us start with the question number first. Leo Tolstoy is a very famous, Leo सबसे पहले जो है लियो टॉल्स्टॉय से रिलेटेड ही क्वेश्चन है हमारे सामने। अब दोस्तों आपको एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करना है, आप पॉज कर लीजिए, पहले अपने आंसर टिक कर लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी स्टोरी समझ ली, ऑथर के बारे में हमने पढ़ लिया, बेसिक चीजें, कुछ नया आएगा तो हमें एमसीक्यू क्वेश्चंस में पता पड़ जाएगा। ओके, और तो आप पहले खुद के आंसर टिक कर लीजिए और उसके बाद फिर रिज्यूम करके अपना, अ, वीडियो को रिज्यूम करके और फिर चेक करिए। तो इससे जो है कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा कि आपने स्टोरी जो है अच्छे से समझ ली है। Let us start. Leo Tolstoy is a very famous Indian author थे, रशियन थे, जर्मन थे कि अमेरिकन? तो हमने अभी देखा he was an Russian author. Okay, let us see second question. Leo Tolstoy was born in, he was born in 1828 हमने देखा था, यस और नो? तो A is the correct answer. Leo Tolstoy died in, तो 1910 में जो है इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये बाकी के तीन ऑप्शंस गलत हैं। यहाँ पे तो डायरेक्टली पता होना चाहिए तो सही, नहीं तो फिर कंफ्यूजन का तो पॉइंट ही नहीं है। Uh, let's move to the next question. God sees the truth but waits is an, God sees the truth waits है, ये क्या है? अमेरिकन स्टोरी है, इंडियन है, जर्मन है कि रशियन है? तो ये रशियन स्टोरी है, व्लादिमीर में इवॉन नाम के बंदे की स्टोरी है। So option D was the correct, यहाँ लिख लेते हैं हम, ठीक है। Ivan Dmitrich Aksionov was a lawyer था, वो प्रोफेशन था, प्रोफेसर था, फुटबॉलर था, नहीं, he was a young merchant, वो sorry he was a young merchant यानी वो जो है क्या था, व्यापारी था। अ, तो option D is the correct. Next, Aksionov lived in a town named, Aksionov जो है, अ, जिस टाउन में रहते थे उसका नाम क्या था, जगह का नाम क्या था? तो हमने बार बार उस स्टोरी को बेसिकली देखा था जब कि वो व्लादिमीर के रहने वाले थे। Option A is the correct. अगिगारो के नहीं है, बल्कावो के नहीं है, डेंकाओ के नहीं है, तो option A is the correct answer. ठीक है, अब बढ़ते हैं towards the next. Aksionov had two shops and a, तो यहाँ पे हमने समरी से पहले कुछ बेसिक चीजें देखी थी, उसमें हमने देखा था कि इवॉन के पास जो है टू शॉप्स थी और एक क्या था, घर था। तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा है कि, अ, इवॉन के पास जो है टू शॉप्स थी और एक क्या था, तो काऊ नहीं थी, उसके पास डंकी नहीं था, उसके पास हाउस था। तो option C is the correct answer. तो ये चीजें जो है जब हम चैप्टर समझ लेते हैं तो एमसीक्यू हमारे लिए आसान हो जाते हैं। Aksionov was fat, thin, handsome, ugly. तो एक्सिनोवो कौन था, ये भी हमने बेसिक्स देखे थे। तो Aksionov was a handsome young merchant था, दिखने में बहुत ही खूबसूरत था। तो option C is the correct answer. ठीक है, next question, Aksionov was fond of sleeping, playing, reading, singing. तो एक्सिनोवो को जो है गाना गाने का बड़ा शौक था, वो गिटार भी बजाता था। तो option D is the correct answer. ठीक है।
अब next question, where was Aksionov going? Aksionov कहाँ जा रहा था? विलेज जा रहा था, मार्केट जा रहा था, नेजनी फेयर जा रहा था कि व्लादिमीर? तो यहाँ पे वो नेजनी फेयर जा रहा था, मेले जा रहा था, और उसका मेले का नाम भी दिया हुआ था नेजनी फेयर, है ना, जो हमारी स्टोरी में डिस्कस नहीं हुआ। तो ऑप्शन सी जो है वो सही है, ठीक है। Then what is a troika? Troika क्या है? तो हमने देखा था कि ये हॉर्स, तीन हॉर्स रहते हैं, जैसे यहाँ पे रिक्शा या बुलक कार्ट वगैरह चलता है, वहाँ पे रशिया में तोरिका चलती है। तो vehicle pulled by two horses, no, a vehicle pulled by three horses, ये सही है। So option B is the correct answer, ठीक है। Next question, police office arrested Aksionov because, police ने क्यों अरेस्ट कर लिया? Because he could not speak anything, he stammered, he was frightened, the police officer found a blood stained knife in his bag. इसलिए कि पुलिस ने उसके बैग में जो है खून से सना हुआ चाकू पाया था। So option D is the correct answer, ठीक है। Now let us move to the next question. What dream Aksionov wife saw? Aksionov की वाइफ ने क्या सपना देखा था? Aksionov's hair was quite grey, कि एक्सिनो के हेयर क्वाइट ब्लैक हो गए थे, रेड हो गए थे, ब्लू तो हमने देखा था उनको सपना आया था कि उसके बाल जो है ग्रे हो गए हैं, that is the negative sign उनकी भाषा में। तो option A is the correct, है ना। हमने ये सभी चीजें डिस्कस की हैं स्टोरी में। Now let us see next question, where did Aksionov stay on his way to the fair? Fair जाते समय, मेले जाते समय, नेजनी फेयर है, है ना मेले का नाम। आ, हमेशा रिवाइज करते रहना चाहिए। जब आपको कुछ क्वेश्चन आ रहा है, कोरिलेट कर रहा है यदि वो किसी दूसरे से, तो रिवाइज करना चाहिए। इससे क्या होता है कि हमारे हमें वो क्वेश्चन तो याद हो जाता है ना, वो तो टेम्पररी चीजें हैं, आप बी कॉम एम कॉम देके निकल जाए, जो है पास हो जाएँगे, फर्स्ट ईयर दे दिया, second year, final year, graduation हो गया, पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया, है ना, जिस भी आप स्ट्रीम से हैं। लेकिन जब हम इस तरीके की हैबिट डालते हैं तो हमारी मेंटल एबिलिटी भी बढ़ती है, है ना, स्ट्रांगनेस आती है हमारी इंटेलिजेंस में। तो ऐसा रिवाइज करते रहना चाहिए। Where did Aksionov stayed on his way to the fair? तो वो कहाँ पे रुका था? होटल में रुका था क्या, कॉटेज में, इन में रुका था, फुटपाथ पे भी नहीं रुका था। ऑप्शन इन जो है एक पब्लिक प्लेस है, जैसे धर्मशाला वगैरह होता है इंडिया में, उसी तरीके का उसे इन कहते हैं। Then what mode of transport did Aksionov use to travel? Aksionov जो है किस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से जाता था? तो एक्सिनोवो जो है वहाँ पे भी जो है घोड़ा गाड़ी चलती थी, तो उससे वो जाता था। तो हॉर्स ड्रॉन कैरेज जो है वो सही होगा, कार से नहीं, बस से नहीं, ट्रेन से। ये चीज हमने डिस्कस नहीं की थी because summary discuss करते हैं तो कुछ ना कुछ छूट जाता है। तो option A is the correct answer, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The fellow merchant in the inn was killed by, fellow merchant जो साथी व्यापारी था वो उसकी डेथ जो है उसको किसने मारा था, उसका मर्डर जो है किसने किया था? माकर ने किया था कि एक्सिनोवो ने किया था, पुलिस ऑफिसर ने, कि इनकीपर ने? तो माकर सेमोनिच ने जो है उसका क्या किया था, उसका मर्डर किया था, जो बाद में बात साबित हुई थी। तो option A is the correct. Next, Aksionov felt that none of none else but God would only help him. Aksionov को जो है फील हो गया था कि कोई नहीं, सिर्फ भगवान जो है उसकी मदद कर सकता है। The police officer arrested him, तब उसको लगा he was sent to Siberia, तब कि उसकी पिटीशन रिजेक्ट हो गई थी जार पे, वहाँ पे कि he found that his wife to suspected, जब उसकी वाइफ ने उसके ऊपर संदेह कर लिया, क्योंकि जो आपके अपने होते हैं जब वो आपके ऊपर डाउट करने लग जाते हैं तब जो है आप टूट जाते हैं। So option D is the correct. Life में बहुत सारे ऐसे पल आते हैं जब आप बहुत मेहनत करते हैं, ईमानदारी से अपना काम करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते होंगे या कोई अन्य चीज जिसके लिए आप बहुत ज्यादा एफर्ट्स लगाते हैं, तो आपकी हिम्मत जो है तब तक बहुत अच्छी रहती है जब आपका अपनों का साथ रहता है। कहीं वो अगर संदेह में आता है, डगमगाता है, तो आप भी कहीं ना कहीं से जो है टूटने लगते हैं। स्टिल ये स्टोरी हमें सिखाती है कि हमें टूटना नहीं है, हमें स्ट्रांगनेस विलनेस रखनी है, हमें भगवान पर विश्वास रखना है, क्योंकि यदि हमारे अंदर ईमानदारी है तो हमें उसका रिजल्ट तो मिलेगा। ओके दोस्तों, let us come to the next question. Who was influenced by Leo Tolstoy? Tolstoy से जो है आ, कौन इन्फ्लुएंस था? तो महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, मोती। तो ये सबसे फर्स्ट लाइन में जब हमने चैप्टर का नाम ही पढ़ा था, लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा लिखी गई है, तो उसमें हमने देखा था कि महात्मा गांधी जो है इनसे बड़े प्रभावित थे। He was a very nice person. So option A जो है वो सही उत्तर है। Let's move to the next question. When Aksionov found Makar digging a tunnel, जब एक्सिनोवो ने मकर को देखा कि वो टनल यानी सुरंग को जो है खोद रहा है, तो Makar promised Aksionov to let him escape through the tunnel. Makar ने प्रॉमिस किया था क्या इवॉन एक्सिनोवो से कि वो उसको वहाँ से निकाल लेगा। मकर जो है Semyonich threatened Aksionov to kill him if he spoke anything, और मकर ने क्या उसको धमकी दी थी क्या यदि उसने किसी को बता दिया तो वो उसको जान से मार देगा? तो ये तो हुई थी बात और ये भी हुई थी। Makar Semyonich run away from river, और मकर वहाँ से भाग गया था, तो ये चीज नहीं हुई थी। तो option A and B both are correct. So दोस्तों option D is the correct answer. अब आपके एमसीक्यू में हो सकता है इसमें से कोई एक ऑप्शन दे दे, एक, एक और कुछ गलत लिख दे, तो B can be the answer. Okay, तो वो हमें उसी समय समझ में आ जाएगा स्टोरी यदि हमने अच्छे से देखी है तो। अब Makar Semyonich confessed his crime because, Makar ने अपना क्राइम जो है कबूल कर लिया। क्यों? Aksionov had changed his heart. He realized that he had spoiled the life of Aksionov. Uh, he was remorseful and wanted to get punishment for himself. तो ऑब्वियसली इवॉन ने जो है उसकी लाइफ, उसका दिल जो है पिघल गया था जब उन्होंने इवॉन की बात सुनी कि मैं तो पहले ही मर चुका हूँ। ओके, ये चीज हुई थी। उसे ये रियलाइज हो गया कि मैंने एक्सिनोवो की लाइफ जो है वो क्या कर दी है, बर्बाद कर दी है। और he was remorseful and wanted to get punish, अब वो उसको खुद के लिए पनिशमेंट चाहिए था। तो all of the above option D is the correct answer for this. ठीक है।
यस दोस्तों, तो यहाँ पे जो है हमारे एमसीक्यू क्वेश्चंस जो है वो फिनिश होते हैं। तो आप एक बार फिर से स्टोरी को समराइज कर लीजिए, एमसीक्यू क्वेश्चंस अच्छे से सॉल्व कर लीजिए और बाकी के जो चैप्टर्स हमने रिवाइज किए हैं यदि आपने वो नहीं किए तो उनको भी आप रिवाइज कर लीजिए, तो इंग्लिश जो है आपके लिए आसान हो जाएँगी। ओके, तो ये स्टोरी थी एक्सिनोवो, इवॉन एक्सिनोवो की, जो कि 26 इयर्स का जो है उनका सफर रहा था जेल का, और उन्होंने लंबा समय जो है स्पेंड किया था ऐसे जुर्म के लिए जो उन्होंने नहीं किया था। तो वो अपने अंदर ही जो है एक घुटन महसूस कर रहे थे, जो लास्ट में उन्होंने मकर के सामने कन्फेस किया और जिससे मकर, मकर का दिल जो है पिघल गया और उन्होंने उस चीज को जो है कन्फेस कर लिया अपना कि उन्होंने ही वो क्राइम किया है। So this is all stories about. फिर मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट, नेक्स्ट सेशन में। With this, thank you.